हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले duke 200 के कंप्लीट एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में कि duke 200 में आपको क्या क्या एडवांटेज एंड क्या क्या डिसएडवांटेज देखने को मिलता है। बेसिकली दोस्तों अभी आपको पता है कि फेस्टिवल सीजन चल रहा है, आप बाइक प्लान ले, मतलब लेने का प्लान कर रहे होंगे, तो अगर आप प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होती है, हो सकती है अगर आप खासकर duke 200 लेने की सोच रहे हैं। और आपको पता है कि 200 सेगमेंट में ड्यूक एक काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर बाइक्स में से एक है। सो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में। duke 200 आपको क्या प्राइस देखने को मिलती है। आपको बता दूं duke 200 दोस्तों एक्स शोरूम प्राइस आती है लगभग, एक्स शोरूम प्राइस आपको मिलेगी one lakh ninety six thousand rupees, ठीक है। ये ऑन रोड प्राइस आ रही है दोस्तों हमारे यहाँ two lakh thirty two thousand, दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये के आसपास की बाइक हमारे यहाँ ऑन रोड प्राइस देखने को मिल रही है। अब दोस्तों आप लोगों के इसका क्या प्राइस है मुझे नहीं पता, अगर आपको पता हो आपने नियरेस्ट शोरूम में क्या प्राइस, आप किस स्टेट से हैं, किस सिटी से हैं, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता बोलकर बता सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं इस बाइक के एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों इस बाइक के एडवांटेज के बारे में। दोस्तों duke 200 में आपको सबसे पहला जो एडवांटेज देखने को मिलेगा वो मिलेगा दोस्तों इस बाइक की पावर। देखिए ऑब्वियस सी बात है जी, खासकर जब हम एक स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक ले रहे हैं तो स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक में हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट रखता है दोस्तों बाइक की पावर। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों इस बाइक में आपको जो पावर देखने को मिल रही है वो बहुत अच्छी देखने को मिलती है। duke 200 जो है लगभग दोस्तों मान के चलिए ऑलमोस्ट 25 PS के आसपास की पावर जनरेट करती है। इस बाइक में आपको लगभग 19.2 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों इस बाइक में आपको पावर एंड टॉर्क काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों कोई और 200 सेगमेंट की बाइक नहीं है जो कि इतना पावर जनरेट करे। तो अगर आप देखें तो पावर एंड जो परफॉर्मेंस है वो आपको दोस्तों इस बाइक में बहुत ज़्यादा और बहुत अच्छी देखने को मिल रही है। एक सबसे बड़ा जो कारण बनता है इस बाइक का खरीदने का वो बनता है दोस्तों इस बाइक की परफॉर्मेंस। और जीरो टू हंड्रेड में तो इस बाइक का कोई तोड़ नहीं है। सबसे पहला रीज़न है दोस्तों आप इस बाइक को अपना बना सकते हो इस बाइक की पावर। दोस्तों बात कर ले इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में तो है दोस्तों इस बाइक का इंजन। आपको बता दूं duke 200 में जो इंजन देखने को मिलता है दोस्तों वो काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। देखिए अभी आप लोगों को बाइक में जो इंजन देखने को मिल रहा है वो भाई 200 सेगमेंट में एक लौती ऐसी बाइक है duke 200 जिसमें आपको DOSC यानी कि डुअल ओवरहेड कैमशाफ्ट इंजन मिलता है, जो कि बहुत बड़ी बात है। बाइक में आपको पावर एंड टॉर्क तो अच्छा मिल ही रहा है, साथ में आपको DOSC यानी कि सेटअप भी देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों इस रीज़न से आपको बाइक की जो परफॉर्मेंस है, बाइक का जो आपको मतलब वो एक फील आने वाला है। और इसका सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों आपको पता है कि इसका जो इंजन की क्वालिटी है वो आपको काफ़ी सुपर मिलेगी, तो ये भी एक बहुत बड़ा एडवांटेज आपको मिल रहा है दोस्तों इस बाइक का इंजन। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो है दोस्तों इस बाइक का लुक। अब ऑब्वियसली बात है भाई, लुक भी हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। सो आपको पता है दोस्तों duke 200 का जो लुक एंड डिज़ाइन आपको मिलेगा वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। इसमें कंपनी ने जो लुक दिया है, जो डिज़ाइन दिया है वो काफ़ी अच्छा दिया है। और आपको बता दूं दोस्तों इसका लुक एंड डिज़ाइन लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। इवन बहुत सारे लोग बोलते हैं कि कम कम जो नई वाली ड्यूक 250 है 390 वो हमें पसंद नहीं, बट ये हमें ज़्यादा पसंद है। आप कमेंट करके बताना कि आपको ये कैसी लगती है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट एडवांटेज के बारे में, तो है दोस्तों इस बाइक की लाइट्स। आपको बता दूं दोस्तों इस बाइक में आपको जो लाइट्स देखने को मिल रही है वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलती है। आपको बता दूं दोस्तों इसमें फ्रंट में आपको फुली एलईडी जो लाइट है दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। काफ़ी अच्छी जो लाइट है वो कंपनी ने इस बाइक में दी हुई है। लाइट की इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी है वो भी आपको बहुत अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। इसकी जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको बहुत अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। सो इस रीज़न से भी दोस्तों आप इस बाइक को ज़रूर खरीद सकते हैं कि भैया आपको बाइक की जो लाइट है वो भी आपको काफ़ी अच्छी मिल रही है। दोस्तों इस बाइक का जो नेक्स्ट एडवांटेज है वो है दोस्तों इस बाइक के सस्पेंशन। आपको बाइक में जो सस्पेंशन देखने को मिलेंगे दोस्तों वो भी आपको बहुत अच्छे खासे देखने को मिलते हैं। आपको बाइक में फ्रंट में 43 mm के यूएसडी यानी कि अपसाइड डाउन जो सस्पेंशन है वो आपको बाइक में मिलेंगे, जो कि काफ़ी अच्छे सस्पेंशन है। प्लस आपको पता है दोस्तों रियर में इस बाइक में डब्ल्यू पी के मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेंगे, रियर भी सस्पेंशन इसके बहुत प्रीमियम है। दोस्तों इस बाइक को आप खरीद सकते हैं। उसका जो नेक्स्ट रीज़न निकल के आता है वो आता है दोस्तों इस बाइक की ब्रेकिंग। आपको बता दूं ड्यूक 200 की जो ब्रेकिंग है वो भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। इसमें आपको सबसे पहले बता दूं dual channel antilock braking system देखने को मिलता है, एबीएस तो है। एक और चीज़ है कि भैया फ्रंट फ्रंट जो प्लेट साइज़ है वो भी बहुत बड़ी है। फ्रंट में आपको बाइक में 300 mm के आसपास की जो प्लेट्स तीन सौ हाँ तीन सौ mm की प्लेट साइज़ देखने को मिलती है। प्लस आपको बता दूं दोस्तों इस बाइक में आप लोगों को प्लेट के साथ साथ फ्रंट में फोर पिस्टन कैलिपर भी मिलता है और रियर में 230 mm की ब्रेक प्लेट ब्रेकिंग प्लेट मिलती है। तो इस रीज़न से दोस्तों अगर आप देखें तो बाइक की जो ब्रेकिंग प्लेट है वो भी आपको बहुत अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। दोस्तों इस बाइक का जो नेक्स्ट एडवांटेज है वो है दोस्तों इस बाइक का फीचर्स। अब आपको पता है इस बाइक में आपको जो फीचर्स देखने को मिलेंगे वो भी आपको बहुत अच्छे देखने को मिल जाते हैं। या दोस्तों इस बाइक में आप लोग को फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलेगा जिसमें आपको सारे फीचर मिलते हैं like speedometer, tachometer, trip meter, odometer, clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, distance to empty indicator, ये सारे फीचर भी आपको बाइक में देखने को मिलेंगे। तो फीचर्स भी आपको बाइक में कोई कमी नहीं है, फीचर भी आपको बाइक में सारे देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस बाइक का जो नेक्स्ट एडवांटेज है वो है दोस्तों इस बाइक का कंफर्ट। अब ऑब्वियसली बात है दोस्तों कंफर्ट भी हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है।
आपको बता दूं इस बाइक का जो कंफर्ट है दोस्तों वो भी आपको बहुत अच्छा मिलेगा। duke 200 इतनी ज़्यादा कंफर्टेबल है कि आप इस बाइक को मेरे हिसाब से ऑलमोस्ट 200 से 300 किलोमीटर भी कंटिन्यू चलाएंगे तो भी आपको कोई भी मतलब प्रॉब्लम नहीं होने वाली, आपके बैक में शोल्डर में कोई भी पेन नहीं होगा। सो इस रीज़न से भी दोस्तों आप इस बाइक को ख़रीद सकते हैं। एक काफ़ी बड़ा एडवांटेज है बाइक का comfort. Next and last advantage है दोस्तों इस बाइक का फीडबैक। अब फीडबैक आपको पता है वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट रखता है फीडबैक हमारे लिए। तो आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप इसका रिव्यू लोगों से पूछेंगे तो वो आपको यही बोलेंगे कि जस्ट गो फॉर it मेरे भाई, Duke 200 is one of the best bike. और ये एक रियलिटी है, duke 200 जो है बहुत ज़्यादा अच्छी है। फीडबैक इसका आपको लोगों का हमेशा पॉजिटिव मिलेगा, लोग हमेशा इस बाइक को अच्छी बताते हैं। सो इस रीज़न से भी आप इस बाइक को अपना बना सकते हैं। बाकी आप बताना आप कमेंट करके कि आपको duke 200 कैसी लगती है। सो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट एडवांटेज। अब आपको पता है हर बाइक में एडवांटेज मिलता है तो आपको हर बाइक में कुछ ना कुछ जो है डिसएडवांटेज आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों आपको इस बाइक में जो सबसे पहला डिसएडवांटेज देखने को मिलता है वो मिलता है दोस्तों इस बाइक का स्पीडोमीटर। देखिए स्पीडोमीटर मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि स्पीडोमीटर जो है वो काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है। बट प्रॉब्लम ये है कि जो स्पीडोमीटर है ना दोस्तों, उसका जो मतलब लुक है वो बहुत ज़्यादा पुराना लगता है। अब टाइम आ चुका है कि भाई कंपनी इस बाइक में या तो फिर ना फुली एलसीडी पैनल में काम करे या फिर इसमें टीएफटी डिस्प्ले दे। तो टीएफटी डिस्प्ले तो कंपनी नहीं देगी और ऑब्वियसली बात है दोस्तों टीएफटी डिस्प्ले देना होता तो 250 में भी दे देते। तो मे भी हो सकता है कि आने वाले टाइम पे जो है कंपनी इस बाइक में एलसीडी पैनल दे दे। ये पहला डिसएडवांटेज है इस बाइक का मीटर कंसोल। दोस्तों इसमें आपको जो दूसरा डिसएडवांटेज देखने को मिलता है वो मिलता है दोस्तों इस बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस। duke 200 का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफ़ी कम है। जब से कंपनी ने इसके एग्जॉस्ट को एग्जॉस्ट को नीचे से दिया है तब से इसका ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी लो हो गया है। ये ऑलमोस्ट 155 mm के आसपास की ग्राउंड क्लियरेंस के साथ में आती है। तो ग्राउंड क्लियरेंस भी इस बाइक का बहुत कम है, इस रीज़न से भी दोस्तों मतलब इसका भी एक डिसएडवांटेज हमें देखने को मिलता है। और KTM का एक और डिसएडवांटेज लास्ट वाला जो कि हमेशा KTM के साथ रहता है, इसका पीछा कभी छोड़ता ही नहीं, आपको पता है, वो है दोस्तों इस बाइक का हीटिंग इशू। duke 200 हमें हमेशा ही आपको हीटिंग इशू देखने को मिला है, सॉरी KTM की ऑलमोस्ट सभी बाइक में मिला है, हालांकि bs6 bike में थोड़ा सा कम हुआ है, बट आज भी दोस्तों इसका जो हीटिंग इशू वो पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुआ है। आज भी आप लोगों को बाइक में जो हीटिंग इशू आपको काफ़ी ज़्यादा जो है देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से ज़्यादा बेहतर नहीं है। मतलब एक डिसएडवांटेज हमें देखने को मिलता है, बाकी सारी चीज़ आपको बाइक में देखने को मिल जाती है। अब आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को duke 200 कैसी लगती है, और I think अगर आप चाहें तो इस बाइक को ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।